सब्स्राइब किजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस किजिए ताकि आप पास सकें लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो कल समसंग का अनपैक्ट इवेंट था जिसमें समसंग ने एस 22 सीरीज को लाँच किया और उसमें हमें 1EY 4.1 देखने को मिला और नए फीचर्स और इंप्रोफ्मेंट्स भी देखने को मिले साथ ही समसंग ने ये भी एनौंस कर दिया है कि वो अब चार मेजर ओएस अपड देने वाला है सारी जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूँ तो वीडियो को अंदर तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो कोicherung करते हैं 95 लाइक 95 लाइक 900 लाइक अप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा और चैनल पर पहली पर आन तो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिचिएगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्यू शलाब दिख रहे हैं टिक दोस्त प्यू तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखें दोस्तों सामसंग ने Note 20 सीरीज को लांच किया था जब 2020 में तो समय अपना अपडेट पॉलिसी चेंज किया था जितने भी फ्लेक्शिप डिवाइसेस थे उन डिवाइसेस में तीन मेजर OS अपडेट देने के लिए कहा इसके अलाबा चार साल तक लगातार सेक्यूर्टी पैचेस अपडेट भी दे देने के लिए कहा था इसके अलाबा कुछ A-Series के भी डिवाइसेस हैं जिन डिवाइसेस में तीन मेजर अपडेट देने के लिए कहा था समसंग और समसंग ने फाइनली कल A-22 सीरीज को लांच करते ही यह एनॉंस कर दिया है कि वो अपने फ्लेक्शिप डिवाइसेस में च वाइड 16 तक अपडेट मिलेगा साथी 5 साल तक लगातार सिक्योर्टी पैचेस के अपडेट भी मिलेंगे तो 2027 तक सिक्योर्टी पैचेस के भी अपडेट इन डिवाइसेस में आएंगे बात करें कि किन किन समसंग के डिवाइसेस में अपडेट आने वाला है तो A-22 H21 series H21 H21 plus H21 Ultra H21 FE इन डिवाइस में हमें चार major OS update देखने के लिए मिलेंगे इसके अलावा 5 साल तक लगतार security patches के भी update देखने को मिलेंगे तो यही था आज किस वीडियो में उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दिजिएगा लाइक चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दिजिएगा सब्सक्राइब मैं मिलता हूँ आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वन्दे मात्रम